नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में एनालिसिस करेंगे हम CRUDE OIL की, बताएंगे CRUDE OIL किस तरीके से अपने एक सपोर्ट Level पे काम करा रहा है और इस सपोर्ट Level से क्या CRUDE OIL में बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। तो वीडियो आज की काफ़ी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ, CRUDE OIL के चार्ट पे जाता हूँ, CRUDE OIL का चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा। तो CRUDE OIL का दोस्तों हम थोड़े बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट देखेंगे तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, आपके सामने डेली का चार्ट आपके सामने लगा देता हूँ। तो डेली के चार्ट में अगर आप देखेंगे तो CRUDE OIL का एक रेजिस्टेंस लेवल था जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। वो रेजिस्टेंस लेवल अगर आप देखेंगे तो वो अगर आप एग्जैक्टली चेक करेंगे वो 9000 के आसपास का था। तो उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कल के दिन में CRUDE OIL ने एक तेजी दिखाई थी और वहां से CRUDE OIL बानवे सौ पचास के ऊपर भी जा चुका था। आज फिलहाल दोस्तों ये 9000 के नीचे भी आया था, बट अगर आप लास्ट कैंडल अगर इसकी देखेंगे तो लास्ट कैंडल बन रही है बुलिश, और बुलिश कैंडल के हिसाब से बेसिकली ये क्या कर रहा है, रेजिस्टेंस के नीचे जाके अब फोर्सफुली इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो मैं एक लेवल देना चाहूँगा दोस्तों, उस लेवल के ऊपर आप CRUDE OIL में अपनी बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। वो लेवल है 9020 का। अगर ये 9020 के ऊपर जाता है तो वहां से आप अपनी पोजीशन बाय बना के आज के जो लो का एसएल है वो वहां पे आप क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। हालांकि दोस्तों जो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ वो एजुकेशनल पर्पज से हैं। अब इसका लो कितना है और क्या एसएल इसका होना चाहिए वो मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा। तो एसएल बनता है इसका डबल एट नाइन सिक्स का। डबल एट नाइन सिक्स का क्या है, CRUDE OIL का क्या बनता है, एसएल बनता है। आज बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। कल अगर बात करें तो बानवे सौ से ऊपर था क्रूड, और आज दोस्तों वहां से अगर बात करें तो एटी नाइन हंड्रेड के आसपास जा चुका है। तीन सौ पॉइंट की गिरावट के बाद अब ये नौ हज़ार के ऊपर जाने की फिराक में है। 9006 के आसपास का रेट चल रहा है और 9020 के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है तो वहां से आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो होगा डबल एट नाइन सिक्स का। और डबल एट नाइन सिक्स के बाद अगर मैं बात करूँ इसके टारगेट की तो टारगेट मुझे CRUDE OIL का लग रहा है 9200 के आसपास का। तो CRUDE OIL में दोस्तों बाइंग पोजीशन अपनी बना सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें फ्यूचर में ही काम करें, हो सकता है अगर आप कर सकते हैं तो इसके ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं। आप एट द मनी की कॉल भी बाय कर सकते हैं और उसके बेस पे आप CRUDE OIL में ट्रेड करके बड़ा पैसा बनाएंगे। तो अभी दोस्तों मैंने आपको CRUDE OIL की एनालिसिस करके बताई, इसके कुछ लेवल्स बताए, उस लेवल के हिसाब से आपका जो टारगेट है वो टारगेट बनेगा आपका 9200 के आसपास। बट वही है दोस्तों 9020 के बाद अगर ये ट्रेड कराता है तो ही दोस्तों ये टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तो इस Level पे अगर आप काम करेंगे तो पैसा तो आपका बनेगा ही बनेगा, और अगर आप चाहें तो ऑप्शंस में भी आप इसके काम कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों जो CRUDE OIL के बारे में बताना था वो हमने बता दिया है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।